जय हिंद दोस्तों, मैं हूं एक्स सर्विसमैन अतर सिंह और मैं एक लॉयर हूं। Today in this video I will explore about the another topic related to army education, जिसको कि मैं कहूँगा IGNOU. शायद आपने IGNOU का नाम सुना होगा और बहुत सारे बंदों के पास में IGNOU की तरफ से certificate पहुंच भी चुके होंगे। बट कन्फ्यूजन ये है कि उन सर्टिफिकेटों का करना क्या है, कहाँ तक वो वैलिड हैं, क्या उनकी मान्यता है, इसके बारे में आज आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, कोई भी फोर्स का बंदा अपनी सर्विस में रहते हुए कैसे अपनी डिग्री पूरा कर सकता है और आगे अपनी पढ़ाई परस्यू कर सकता है, तथा यह एजुकेशन आर्मी पर्सनल के प्रमोशन के लिए भी यूज़ किस तरह की जा सकती है। In this video my full focus on the associate studentship जो कि हमें IGNOU प्रोवाइड करवाता है। आपने तीन प्रोजेक्टों के नाम सुने होंगे, पहला GYANDEEP प्रोजेक्ट, दूसरा आकाशदीप प्रोजेक्ट और तीसरा है सागरदीप प्रोजेक्ट। इन तीनों प्रोजेक्ट के बारे में आपने सुना तो होगा, यदि आपने इनका नाम नहीं सुना है तो मैं आज आपको इनके बारे में बताने वाला हूं जो आर्मी से रिलेटेड है, डिफेंस से रिलेटेड है। GYANDEEP प्रोजेक्ट जो शुरू किया गया था वो IGNOU आपको एक कम्युनिटी कॉलेज की तरह शिक्षा प्रोवाइड कर करवाता है, उसके लिए शुरू किया गया था। आपने अगर अपनी डिग्री कंप्लीट नहीं की है या आगे की पढ़ाई नहीं की है तो IGNOU आपको छः माह से बारह माह के अंदर आठ से बत्तीस क्रेडिट प्रोवाइड करवाता है तथा आपको छः माह से चौबीस माह तक की पढ़ाई करनी होती है तथा आपको एक डिग्री जैसा कार्ड, जिसे डिग्री कहना उचित नहीं होगा, उसे मैं एसोसिएट कार्ड कहूँगा, आपको प्रोवाइड करवा देता है। और उसके बाद आप फाइनल ईयर यानी थर्ड ईयर पढ़कर फुल डिग्री में कन्वर्ट उसे करवा सकते हैं। तो यह आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होता है जिन्होंने फौज में आने से पहले पढ़ाई नहीं की है लेकिन वो डिफेंस में हैं और आगे अपनी पढ़ाई परस्यू करना चाहते हैं। फर्दर टू आर्मी के प्रमोशन या IAS एग्ज़ाम या PCS EXAM देने हों या आगे कुछ भी करना हो, उसके लिए अपनी फर्दर स्टडी कंप्लीट करना चाहते हैं तो GYANDEEP प्रोजेक्ट जो है वो रिलेटेड टू आर्मी है। और आकाशदीप जो प्रोजेक्ट है वो सेम प्रोजेक्ट है, वो रिलेटेड टू एयरफोर्स है। एंड सागरदीप प्रोजेक्ट है वो भी एक सेम प्रोजेक्ट है जो related to our our navy force के रिलेटेड है। तो IGNOU बेसिकली इसमें कोलैबोरेट करता है तथा कई सालों से अपनी भागीदारी देता आ रहा है और IGNOU सिर्फ एसोसिएट स्टूडेंट से प्रोवाइड करवाता है, न कि डिग्री। अब बात करता हूँ कौन कौन सी डिग्री IGNOU द्वारा प्रोवाइड कराई जाती है। तो सबसे पहले you can get associate degree from IGNOU by studying for six month to two year and you can pursue your education with a Bachelor of Art, Bachelor of Commerce, Bachelor of, Bachelor of Tourism Studies and Bachelor of Science की डिग्री के साथ डिग्री आप हासिल कर सकते हैं। और later you can convert it to full degree यानी final degree by taking admission in third year. तो इनमें सबसे बढ़िया होता है बी टी एस, यानी कि Bachelor of tourism studies. इसमें easily you can pass and आगे पढ़ाई कर सकते हैं। जो भी मास्टर डिग्री आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। इसको करने के लिए आपको स्टडी सेंटर मिलेगा तथा ऐसा एक सेंटर गाज़ियाबाद में भी है जो ऐसी पढ़ाई करवाता है तथा आर्मी के खुद के भी एजुकेशन सेंटर हैं तथा IGNOU खुद आपको स्टडी सेंटर प्रोवाइड करवाएगा। इनमें लाइब्रेरी की faculty, assignment assignment faculty, labs faculty सभी सुविधाएं आपको मिलेंगी। लेकिन एक बात जो आपको जानना ज़रूरी है वो ये है कि आपको सेपरेटली कुछ भी नहीं मिलेगा, बल्कि जो रेगुलर स्टूडेंट हैं उन्हीं की तरह सब कुछ आपको करना पड़ेगा, जिसमें लैब अटेंड या कंप्लीट फाइल फाइल प्रोजेक्ट करना या फिर कोई असाइनमेंट बनाना या और जो भी है लाइब्रेरी में जाना है, जो भी है वो सब आपको your self should be done. जैसा कि मैंने बताया कि आपको एक एसोसिएट एसोसिएट कार्ड मिलेगा जो कि एसोसिएट स्टूडेंट से पूरी करने पर मिलता है, उसे ग्रेड कंप्लीशन कार्ड कहते हैं। अब जब आपको यह ग्रेड कंप्लीशन कार्ड मिल जाता है तब आप इसे फुल डिग्री में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो भी सिर्फ फाइनल ईयर यानी थर्ड ईयर की पढ़ाई करके। साथ ही इस वीडियो में आपको हम मैं एक लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा जो आपको डायरेक्टली उस IGNOU के होम पेज पर ले जाएगा और वहां से आप पूरी जानकारी और प्राप्त कर सकते हैं तथा साथ ही वहां से ये अप्लाई भी कर सकते हैं थर्ड ईयर करने के लिए। But firstly you must watch this video till end. और लिंक का जो लिंक का जो नाम है वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ, H T T P dot slash IGNOU dot A C dot in slash IGNOU dot student zone dot slash dot dot dot. अब बात करता हूँ procedure to get full degree. तो सबसे पहले एसोसिएट स्टूडेंटशिप में कम से कम आठ से आठ क्रेडिट लेने होंगे जो कि छः माह की पढ़ाई पर मिलते हैं, लेकिन मैक्सिमम आप बत्तीस क्रेडिट ले सकते हैं जो दो साल की पढ़ाई पर मिलते हैं। यदि आपको पढ़ाई में दिक्कत है तो एक associate student is attend to a study centre for counselling, assignment, library faculty और आदि इत्यादि चीज़ें। यानी कि आपको यदि पढ़ाई में कोई दिक्कत है तो आप इन चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हैं, ये चीज़ें आपको फैकल्टी के तौर पर दी जाएंगी। दूसरा, जो कि एक रेगुलर स्टूडेंट को दी जाती हैं और मिनिमम सिक्स मंथ और मैक्सिमम टू इयर्स के पीरियड के लिए ये फैकल्टीज उपलब्ध कराई जाती हैं। इसके अलावा नो सेपरेट क्लासेस और लैब क्लासेस फॉर you, बल्कि रेगुलर स्टूडेंट के लिए जिस दिन जो क्लास होगी वो ही क्लास आपके लिए भी होगी और आपको अटेंड भी करनी पड़ेगी। यदि आप क्लास अटेंड नहीं कर पाते हैं तो आपके सेपरेट क्लास हेल्ड नहीं किया जाएगा। एसोसिएट स्टूडेंट कार्ड आपको मिलेगा जिसे कोर्स कंप्लीशन कार्ड कहते हैं, वो आपको after complete your association associate studentship मिलेगा। एडमिशन ओपन होते हैं इसके दो दो बार, जुलाई में और जनवरी में एवरी ईयर। आपको यहाँ पर IGNOU की तरफ से आपको डिग्री नहीं दी जाती है, ना ही certificate दिया जाता है, बल्कि आपका कोर्स कंप्लीशन स्टेटस कार्ड दिया जाता है। Change of course is not acceptable. आपने जो एसोसिएट स्टूडेंटशिप में जो भी कोर्स आपने लिए हैं वही कोर्स आपको फाइनल ईयर में लेने पड़ेंगे। फाइनल ईयर में आप अपने कोई भी कोर्स को चेंज नहीं कर सकते हैं। फीस की बात करूं तो एट क्रेडिट के लिए साढ़े सात सौ रुपये फीस है और यदि आप ज़्यादा क्रेडिट लेना चाहते हो, बत्तीस लेना चाहते हो तो आप आठ से मल्टीप्लाई कर सकते हो, बत्तीस यानी कि चार गुना और फीस लगेगी, तो आपको लगभग तीन हज़ार रुपये फीस लग जाएगी बत्तीस का स्कोर लेने के लिए, बत्तीस का क्रेडिट कार्ड लेने क्रेडिट स्कोर लेने के लिए। और फॉर्म्स जो हैं वो सबमिट होते हैं रीजनल सेंटर में, आप उनके लिए वहाँ कंसर्न कर सकते हैं। आपका रीजनल सेंटर फॉर्म डिपॉजिट के बाद आपको एक I D card issue कर देगा तथा जो भी रेगुलर स्टूडेंटों को चीज़ें दी जाती हैं वो सारी चीज़ें आपको भी इशू कर दी जाएंगी। Finally as like that you can get your final degree and it a, it a, it is a good method to complete your graduation and get promotion in army or to civil sector job for your satisfaction. इसके करने के बाद आपका जिन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं वो जॉब्स भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ। और वो जॉब्स हैं I A S, bank या इसके अलावा जो भी और कोई exam which you ever want to like to do, वो सब आप दे सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये एक बिल्कुल वैलिड डिग्री होगी। यदि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे होंगे। यदि पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट भी करें यदि कोई चीज़ आपको और जानना है। और साथ ही please press the bell button for latest update of my videos. Thank you for watching दोस्तों।